हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview Classes में। आज हम बात करेंगे अपने टॉपिक प्रीपोजिशंस के बारे में। आपके 12th class के सिलेबस में दे रखा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ही बेहतरीन ढंग से हम कवर करेंगे। आपके सिलेबस में दिया हुआ है prepositions of motion, prepositions of time, prepositions of space, prepositions of mental attitude, इस प्रकार से और बिल्कुल ऐसे ही कवर किया है। हर टॉपिक के बाद, जैसे ये टॉपिक हमने कर लिया, इसके बाद आपको इसकी एक्सरसाइज मिलेगी, फिर इसके बाद मिलेगी, हर टॉपिक के बाद इसकी एक्सरसाइज मिलेगी ताकि आप देख सको कि आपने कितना पढ़ा है। ठीक है, पहले देखते हैं प्रीपोजिशन होते क्या हैं। प्रीपोजिशन मतलब प्री मीन्स पहले, पोजीशन मतलब स्थिति, जो पहले लगते हैं। किससे पहले? देखो, a word which is placed before a noun और अ प्रोनाउन। ऐसे शब्द जो किसी नाउन या प्रोनाउन से पहले लगे, किस वजह से? To show its relation with another noun और प्रोनाउन, जो दूसरे नाउन और प्रोनाउन से उसका रिलेशन दिखाए, रिश्ता दिखाए, संबंध दिखाए, वो होते हैं प्रीपोजिशन। ठीक है, चलिए डिस्कस करते हैं। अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, लाइक करना नहीं भूलें। ठीक है, अब देखते हैं अपना जो फर्स्ट है Preposition of Motion या जिसको कहते हैं डायरेक्शन। ठीक है, फर्स्ट है इसके अंदर इनटू। इनटू का यूज़ कहाँ करेंगे? Into indicates the movement from the outside to the inside of something. मतलब जैसे ये कोई चीज़ है, इसके अंदर बाहर थी कोई चीज़ पहले, फिर मूविंग कंडीशन में अंदर आई है, मूव होते हुए अंदर आई, उसको कहते हैं हम इनटू। जैसे देखिए, और एक और होता है आउट ऑफ, इसका मतलब होता है a movement away from the inside of a place. बिल्कुल इनटू का अपोजिट हो गया आउट ऑफ। ठीक है ना, अब देखिएगा, समझिएगा, he jumped dash the river, इसको पढ़ेंगे जंप्ड, ठीक है ना, जंप ड नहीं जंप्ड, ज म प ट, जंप्ड। ठीक है ना, देखिएगा, ही जंप्ड द रिवर, उसने रिवर में जंप किया, तो बोलते टाइम क्या ये एक्शन कंटिन्यू था, मतलब जंप मूविंग पोजीशन में ऑब्जेक्ट जो भी कौन ही, तो यहाँ पे हम फिल करेंगे इन टू, क्या इन टू, क्या होगा, he jumped into the river. Next देखिए, the god of water dived, god of water पानी के देवता ने डाइव किया यानी छलांग लगाई, the river मतलब इन टू द रिवर, मतलब पहले वो बाहर थे फिर मूविंग पोजीशन में मतलब अंदर गए। ठीक है ना, ऐसा। अगला है the god of water came, अब आए, आए कहाँ से आए, आउट ऑफ, तो यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, आउट ऑफ। ठीक है, तो ये होता है आउट ऑफ और इन टू, ये बिल्कुल इसका अपोजिट हो गया। इन टू का मतलब कोई भी चीज़ या कोई भी पर्सन मूविंग पोजीशन में होना चाहिए अंदर जाने के सेंस में, और आउट ऑफ का मतलब हो गया मूविंग पोजीशन होनी चाहिए बाहर आने के सेंस में। ठीक है, नेक्स्ट है अलोंग। अलोंग देखिए, Along indicates movement from one end to the other end, मतलब एक एंड से दूसरे एंड को शो करता है अलोंग, ठीक है ना। जैसे देखिएगा, he were we were walking dash the river along the river. Along the river कहने का मतलब ये आपकी रिवर है, आप इसके इधर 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 चल रहे हैं, ये होता है अलोंग। अगर यहीं पे नेक्स्ट वाला हम अगर करेंगे अक्रॉस तो ये ऐसे होएगा अक्रॉस, मतलब आप इसको पार कर, जैसे ये रोड है कोई, आप रोड को क्रॉस करके गए तो इसमें यूज़ करेंगे अक्रॉस, और अलोंग जब आप इसके किनारे किनारे चलते जाएंगे इसको कहेंगे अलोंग, ठीक है। We were walking dash the river, तो यहाँ पे कर देंगे अलोंग द रिवर। नेक्स्ट है we walk slowly the road, हम स्लोली स्लोली रोड के किनारे चल रहे थे, कहने का मतलब अलोंग, ठीक है। नेक्स्ट है we went for a walk dash the beach at twilight, तो यहाँ पे भी आप अलोंग करेंगे कि बीच के हम किनारे किनारे यूँ चल रहे थे, ठीक है। बीच में चलने के अंदर जाने की बात नहीं करें, कुछ भी ऐसा सेंस नहीं है, ठीक है ना। अगला देखिए अक्रॉस, अक्रॉस बता दिया क्या, indicates movement from one side to the other of something, मतलब जैसे ये रोड है, आप इस साइड से इस साइड क्रॉस करके आए ना, इसे हम कहेंगे अक्रॉस, और जब इसी रोड के आप किनारे किनारे चल रहे हैं तो इसे कहेंगे अलोंग। डन है ना। नेक्स्ट देखिए इसके एग्जाम्पल देखिए, the market is dash the road, market जो है रोड के अक्रॉस है, मतलब उस साइड है, ये कहना चाहता है, तो यहाँ पे क्या फिल करोगे आप, अक्रॉस, ठीक है। भरने की जरूरत है नहीं, आपको पता है इन सब में अक्रॉस ही आना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, Radhe walked dash the field, तो अक्रॉस द फील्ड, ठीक है। The boys swam across the lake, नदी, लेक, लेक यानी झील या बोल दो इसको, अक्रॉस मतलब इसको तैर के पार किया इन्होंने, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है अपना टूवर्ड्स, इसका मतलब होता है towards is used to mean in the direction of, मतलब किसी की दिशा के सामने जाना, इन द डायरेक्शन ऑफ कहने का मतलब ये अपने स्कूल है मान लीजिए, तो आप इसके सामने यूं जा रहे हैं ना, तो ये हो गया टूवर्ड्स, ठीक है। एग्जाम्पल देखिए, the Himalaya mountains are dash the north, तो क्या टूवर्ड्स द नॉर्थ मतलब नॉर्थ की दिशा में है, ठीक है, ये कहने का मतलब उस साइड में है। The friend is coming dash me, friend है वो उसकी तरफ आ रहा है, ये कहने का मतलब मेरी तरफ आ रहा है, मतलब मी है ना, मेरी तरफ आ रहा है, वो कौन, टूवर्ड्स, तो यहाँ पे भी आप क्या करेंगे टूवर्ड्स, ठीक है। नेक्स्ट देखिए टू, टू का क्यों क्या यूज़ करेंगे, ये सिर्फ हम बात कर रहे हैं किसकी, डायरेक्शन की, या जिसे आप कहते हैं मोशन होना, ठीक है, गति की, वरना टूवर्ड्स इस टू के बहुत सारे मीनिंग होते हैं, ठीक है ना। तो अपने सिलेबस में वो है नहीं, अपने सिलेबस में ये है कि डायरेक्शन को कैसे शो करता है ये। तो to issued to indicate to destination, ये डेस्टिनेशन को शो करता है। जैसे देखो चिल्ड्रन आर गोइंग, डेस्टिनेशन क्या है उनकी, टू स्कूल, स्कूल जाना, ठीक है। Many people travel to work by car, ठीक है ना, तो कहाँ पे डेस्टिनेशन है उनके, काम पे जाने की, ठीक है। अगला देखिए फ्रॉम, फ्रॉम का यूज़ कहाँ करेंगे, देखिए the preposition From is used to show the place where someone or something starts, मतलब कोई काम कहीं से स्टार्ट किया है उसके बारे में। जैसे देखिए, what time does the flight, क्या समय था जिस समय एम्स्टर्डम अराइव, एम्स्टर्डम है ना फ्लाइट अराइव कर जाएगी, तो फ्लाइट फ्रॉम अराइव्ड, ठीक है, तो what time does the flight from Amsterdam arrived, ठीक है। नेक्स्ट है अजय वॉक्ड फ्रॉम, अब यहाँ पे देखिए अजय ना वॉक किया कहाँ से, फ्रॉम होम टू मार्केट, तो यहाँ क्या हुआ, इतना चेंज हुआ कि यहाँ आया फ्रॉम क्योंकि उसने यहाँ से स्टार्ट किया और उसकी डेस्टिनेशन क्या है, मार्केट, मार्केट जाने की, तो यहाँ पे क्या भरा आपने टू, तो लिखेंगे Ajay walked from home to market. Next देखिए by, by express the meaning means of an action, ये क्या दिखा था, मीन्स ऑफ एन एक्शन, मतलब कि कोई काम करने का तरीका। जैसे we go to school by bus, हम किससे गए, हमने जो काम किया एक्शन किया किस माध्यम से किया, बस के माध्यम से। तो हमने ट्रैवल करने का कोई भी आ जाए, by cycle, by car, by bus, by train, ठीक है, तो वहाँ पे हम क्या फिल करेंगे, बाय। नेक्स्ट है through, through denotes motion within an object from one end to the other end. Within through show करता है किसी ऑब्जेक्ट, जैसे ये है इसके अंदर से होते हुए निकलना थ्रू शो करता है, ठीक है ना, इसके ऊपर से जाना या इसको क्रॉस कर जाना ये नहीं, इसके अंदर अंदर से निकलते हैं ना उसे कहते हैं हम थ्रू। जैसे देखना द ट्रेन पासेस फाइव टनल्स, अब टनल क्या पूरी तरह वहाँ से ट्रेन एक बार कवर हो जाती है, ठीक है ना, कवर हो जाती है और फिर ट्रेन जाती है ना, तो यहाँ पे हमेशा थ्रू यूज़ करेंगे, थ्रू, ठीक है। द थीफ गॉट इन, चोर है ना अंदर आ गया, कैसे, थ्रू द विंडो, खिड़की के अंदर से होते हुए अंदर आ गया, खिड़की को पार करके अंदर आ गया, ठीक है ना, तो यहाँ पे थ्रू यूज़ करेंगे। नेक्स्ट वाला देखिए around, around indicates to go in a circular direction due to an obstacle. किसी ऑब्स्टेकल, ऑब्स्टेकल मीन्स होता है किसी हर्डल या बाधा या कोई समस्या आने के बाद आप घूमते हुए जाते हैं उसे अराउंड कहते हैं। जैसे लाइक अराउंड द वर्ल्ड मतलब दुनिया के चारों ओर, around the park, around the park मतलब वह पार्क के चारों ओर। राउंड अराउंड का मतलब इतना समझिए कि ये कोई ऑब्जेक्ट है मान लीजिए, ठीक है, अब इस ऑब्जेक्ट के चारों ओर कोई ये चीज़ पड़ी है, मान लीजिए ये अपने हैं टीचर है और स्टूडेंट खड़े हैं यहाँ पे, तो ये स्टूडेंट सारे खड़े हैं ना, ये सारे क्या कहलाएंगे, अराउंड कहलाएंगे। और राउंड का मीनिंग क्या होता है, राउंड का मीनिंग ये होता है कि ये टीचर है, इसके मतलब सभी बच्चे हैं ना ऐसे खड़े हैं, ये टीचर है, सभी बच्चे इक्वल एकदम सर्कुलर शेप में खड़े हैं, मान लीजिए, है ना, इधर उधर नहीं खड़े हैं, तो इसे हम कहेंगे राउंड। तो ये हो गया अपने राउंड। और अगर यही बच्चे एक इधर एक इधर एक इधर एक इधर एक इधर, चारों ओर तो ज़रूर खड़े हैं लेकिन वो सर्कुलर शेप में नहीं है, उसे हम कहते हैं अराउंड। ठीक है, उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा। तो वी वेंट द वर्ल्ड, तो वर्ल्ड में गए तो हम सर्कुलर शेप में जाएं कोई ज़रूर थोड़ा है, तो अराउंड भरेंगे यहाँ पे। ठीक है, there are many glasses the cup, इसका मतलब ये कप पड़ा है, इसके चारों ओर ग्लासें हैं लेकिन ग्लासें सर्कुलर शेप में एकदम ऐसे नहीं रखी हुई है, इधर उधर रखी हुई है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, around. Her hair whipped dash her face in the wind, हवा की वजह से चेहरे पे बाल आ गए तो ज़रूर थोड़ी वो सर्कुलर शेप में आए, कुछ इधर कुछ इधर इधर, लेकिन चेहरे को ढक दिया, कहने का मतलब, तो अराउंड। ठीक है, अब राउंड का समझा चुके हैं, सर्कुलर मोशन होना चाहिए, मोशन तो होगा लेकिन कैसे होगा, सर्कुलर, एकदम सर्कुलर होगा। ठीक है, तो देखो the earth goes the sun, earth है सन के चारों ओर सर्कुलर शेप में, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, राउंड करेंगे। आप देखना अर्थ ऐसे घूमते तो ऐसे घूमे, कभी इधर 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 ऐसे थोड़ी घूमेगी, जैसे ये अपना सन है तो अर्थ ऐसे ऐसे नहीं घूमती। ठीक है ना, अगला देखिए up. Up indicates the moment of ascent, ascent मतलब चढ़ना, अपवर्ड मोमेंट मतलब ऊपर की साइड कोई मूवमेंट होना ऐसा, उसे अप। बहुत ईजी है। तो the monkey climbed up, climb यानी चढ़ रहा है कहाँ पे, ऊपर। ठीक है, वैसे वैसे डाउन में होता है, जैसे डायरेक्शन कैसा होगा, नीचे होगा, डाउनवर्ड होगा मोमेंट। ठीक है, तो मोमेंट होगा लेकिन कैसा, डाउनवर्ड। ये सारे मोमेंट शो करने वाले हैं, ठीक है ना, मतलब मोशन शो करने वाले हैं। ठीक है, he has gone the stairs, stairs मतलब होता है सीढ़ियाँ, वो सीढ़ियों से कैसे गोज जा रहा है, कैसे नीचे की साइड जा रहा है, कहने का मतलब ये, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं अपना है ऑफ, फिर है off. Off indicate indicates the motion away from a surface और प्लेस। ये मोशन और किसको शो करता है, किसी जगह से मोशन को शो करता है, अवे फ्रॉम दूर होने के, सरफेस या प्लेस से। जैसे देखना, the tiger jumped the well, the well यानी कुएं में। अब है ना जंप किया उसने, जिस सरफेस पे पहले बैठा था उससे जंप करके कहाँ चला गया, वेल में। ठीक है, वॉल, वॉल में, द वॉल है ना, वॉल, माफ़ कीजिएगा, वॉल लिखा हुआ है ना, वॉल इन दीवार, वेल होता तो इनटू भरना पड़ता है ना, जंप्ड इनटू द वेल होता, वॉल यानी होता है दीवार। अब उसने दीवार से जंप किया, मतलब दीवार पे इधर बैठा था, दीवार की बात हो रही है तो जंप कर दिया, इधर आ गया। इसका मतलब यहाँ पे हमें भरना O double F, jumped off. अगर यही चीज़ यहाँ पे वॉल होता ना, वेल, वेल इन कुआँ, W E double L well, ये कुआँ होता है ना, तो आप क्या कहते हैं, द टाइगर जंप्ड इन टू, क्योंकि इन टू क्या होता, क्योंकि आप जानते हैं कि मूवमेंट में है लेकिन पहले बाहर था कुएँ से, अब कुएँ में जंप कर दिया उसने, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, टेक योर शूज़, अपने जूते है ना उतारिए, ऑफ, ठीक है, ओ डबल एफ ऑफ कर देंगे, जूते उतारने को ऑफ। गजेंद्र फैल, गजेंद्र गिर गया, कहाँ से, द बाईसाइकिल, बाईसाइकिल से गिरा है ना, तो बाईसाइकिल से मतलब सरफेस से अलग हो गया, तो यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, ऑफ, ठीक है ना। फिर देखिए ऑन टू, ऑन टू ये भी मोमेंट शो करता है, क्या शो करता है, ये करता है इंडिकेट्स मूवमेंट ऑन और टू अ पर्टिकुलर प्लेस, किसी चीज़ के ऊपर मूवमेंट होना। जैसे देखना, the thieves climbed the roof, चोर जो थे ना चढ़ गए, कहाँ पे चढ़ गए, ये रूफ है किसी की। कहने का मतलब अब वो है ना ऑन टू, ऑन टू कहने का मतलब ये अब इस रूफ के ऊपर है, सरफेस उनका टच कर रखा उन्होंने, ठीक है। The fruit fell the ground, ground के ऊपर गिर गया, मतलब ये ग्राउंड है तो फ्रूट आके यहाँ गिरा है, फेल ऑन टू, ठीक है ना। फॉल क्या करेंगे, ऑन टू, अगर यही अगर किसी बाल्टी में गिर जाता तो इन टू कर देते, ठीक है ना। ग्राउंड पे गिरा है तो ऑन टू करेंगे, क्योंकि इसमें सरफेस टच होता है, ऑन टू करेंगे। नेक्स्ट है ओवर। ओवर क्या करता है, the motion to pass above something, मतलब मोशन में होना चाहिए लेकिन पास होना चाहिए अबव, ऊपर से, किसी के ऊपर से पास होना चाहिए। जैसे एग्जांपल से समझ में आ जाएगा आपको। क्या है, वी जम्प्ड द फेंस, मतलब ये फेंस है, मान लीजिए ये जाली की हुई है कहीं, ठीक है, किसी खेत में ये ऐसे जाली की हुई है, ठीक है, फेंसिंग की हुई है। अब आपने क्या किया है, इससे वी जंप, हम इसके ऊपर से कूद गए, ठीक है ना, तो यहाँ पे यूज़ करेंगे हम ओवर, ठीक है। अगर हम इसके ऊपर बैठे बैठे कूदते तो हम क्या कर देते, ऑन टू यूज़ कर देते, ठीक है ना, क्योंकि हम इस जगह को छोड़ रहे थे, ठीक है ना। तो यहाँ हम क्या यूज़ करेंगे, इसके ऊपर से कूद गए तो over. An eagle flew my house, एक जो ईगल है मेरे घर के, ये मेरा घर है, ये मेरे घर के ऊपर से ऐसे उड़ के गई, ठीक है ना, टच नहीं किया, मतलब ऊपर से यूँ चले गए, तो ओवर। फिर है the plane is flying over the house, plane है ऊपर ऊपर उड़ता हुआ चला गया, निकल गया, तो ओवर। मूविंग पोजीशन थी उसकी और घर के ऊपर से निकल गया। फिर है पास्ट। पास्ट क्या होता है, ये motion to a place further than a particular point. कहने का मतलब है कि ये शो करता है, क्या शो करता है, फर्दर आगे का। जैसे देखो, I just walked the post office, मतलब मैं पोस्ट ऑफिस के पास में से निकला, ठीक है। इंडिकेशन होगा, मोशन दिखाएगा, लेकिन पर्टिकुलर पॉइंट से आगे जाने का, आगे बढ़ने का, ऐसे पास में गुजरने का, ऐसे। आई जस्ट पास, I just passed the post office, मैं पोस्ट ऑफिस के पास से गुजरा, वहाँ से निकला, ठीक है। इसका लास्ट है अपना आफ्टर। आफ्टर क्या? टू इंडिकेट फॉलोइंग समथिंग, किसी को आगे दिखाना, आफ्टर यानी पीछे होना किसी के ऐसे, ठीक है। जैसे देखो the lion is running the the deer, lion है ना डियर के पीछे, हिरण के पीछे भागेगा, तो यहाँ पे यूज़ करेंगे हम आफ्टर। और बिफोर कैसे यूज़ करते हैं हम? बिफोर अगर यहाँ पे the deer is running before the tiger, अगर इनकी जगह चेंज कर देते हैं ना तो हम यहाँ पे बिफोर यूज़ करते हैं। The police ran, the police man ran dash the thief, तो यहाँ पे हम क्या फिल करेंगे? आफ्टर, ठीक है ना, पुलिस वाले चोर के पीछे भागे। अब देखते हैं आपके लिए एक्सरसाइज, ठीक है। ये आपके लिए टेन क्वेश्चंस है, ठीक है। वीडियो को यहाँ पॉज कीजिए, अपने आंसर नोट कीजिए और फिर उसके अकॉर्डिंग आंसर शीट देखने के लिए नीचे मैंने आंसर शीट भी दे रखी है, ठीक है। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको कितने आंसर आते हैं, कितने करेक्ट होते हैं और कितने मार्क्स आते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। जो इसका नेक्स्ट पार्ट है वो जल्दी मिलेगा आपको। बने रहिए Interview Classes के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।